Hi guys, welcome back to my channel. Guys, आज की इस मज़ेदार वीडियो में मैं आपको same to you बोलने के नए शानदार तरीके बताऊंगा। तो गाइस, आज से आपको same to you बोलना बंद कर देना है और उनकी जगह पर आपको ये सारे नए तरीके सीखने हैं। First one is the feeling is mutual. इसका मतलब होता है हम दोनों की फीलिंग एक जैसी है, मतलब सेम है। Same applies to you. इसका मतलब होता है यही चीज आप पर भी लागू होती है। Next is you stole my greetings. जो बात मैं बोलना चाहता था वो आपने बोल दी, तो हम ये भी यूज कर सकते हैं। राइट बैक एट यू, इसका मतलब होता है जो बात आपने मुझे कही वो मैं आपको भी बोल रहा हूं। नेक्स्ट इज यू टू, फिर उसके बाद में जो भी उन्होंने कहा वो हम यहाँ पर बोल सकते हैं। तो गाइज ये थी हमारी आज की वीडियो। गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को शेयर करें। और गाइज इसी तरह से इंग्लिश को सीखने के लिए यूट्यूब पर English with Vishal Rajpurohit channel को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.